हेलो फ्रेंड, आज NCERT सार संग्रह सीरीज का साइंस पार्ट के फिजिक्स यानी भौतिक विज्ञान पढ़ेंगे, जो, जो सभी एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है, चाहे वह बीपीएससी, रेलवे, एनटीपीसी, group D, दरोगा या एसएससी हो। सबसे अच्छी बात है कि कम समय में पूरी एनसीईआरटी का निचोड़ आपको मिलेगा। इससे आपकी समय बचत होगी। यदि आप बुक पढ़ोगे तो कितना दिन लग सकता है, बट यहाँ आपको दो से तीन घंटे में पूरी एनसीईआरटी का फिजिक्स मिलेगा। चलिए तो फिजिक्स का पहला चैप्टर मापन यानी मेजरमेंट शुरू करते हैं। मूल भौतिक राशि यानी फंडामेंटल फिजिकल यूनिट की संख्या कितनी है? तो यानी मूल भौतिक राशि फंडामेंटल फिजिकल यूनिट की संख्या सात है। मूल भौतिक राशि जो फंडामेंटल फिजिकल यूनिट है वो सात कौन कौन है? लंबाई, समय, ताप, द्रव्यमान, विद्युत धारा, ज्योति तीव्रता, पदार्थ की मात्रा। चलिए आगे देखते हैं। ज्योति तीव्रता यानी ल्यूमिनेंस इंटेंसिटी का मात्रक क्या है? ल्यूमिनेंस इंटेंसिटी यानी ज्योति तीव्रता का मात्रक ल्यूमेन पर स्टेरेडियन या कैंडेला भी होता है। एक प्रकाश वर्ष या लाइट ईयर कितने के बराबर होते हैं? एक प्रकाश वर्ष या light 9.46 point four six into ten to the power twelve kilometre में होते हैं और मीटर में ten to the power minus fifteen metre हो जाता है, यानी nine point four six into ten to the power fifteen metre हो जाता है। आगे देखते हैं। वायुमंडल में ओजोन परत या ओजोन लेयर की मोटाई मापने का मात्रक डोबसन। वायुमंडलीय दाब एटमॉस्फेरिक प्रेशर मापने का मात्रक क्या होता है? वायुमंडलीय दाब एटमॉस्फेरिक प्रेशर मापने का मात्रक बार होता है। शक्ति का मात्रक क्या है? शक्ति का मात्रक वाट होता है और कार्य तथा ऊर्जा का मात्रक जूल होता है। एमकेएस प्रणाली में त्वरण या एक्सीलरेशन का मात्रक क्या है? तो त्वरण या एक्सीलरेशन का मात्रक मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है। मूल भौतिक राशि जो सात है उसके मात्रक और प्रतीक के बारे में देखते हैं। मूल भौतिक राशियां, मात्रक और प्रतीक। लंबाई, लंबाई का मात्रक मीटर और प्रतीक एम होता है। द्रव्यमान, द्रव्यमान का मात्रक किलोग्राम और प्रतीक केजी होता है। समय का मात्रक सेकेंड और प्रतीक एस होता है। विद्युत धारा का या इलेक्ट्रिक करंट का एसआई मात्रक एम्पियर और प्रतीक ए होता है। टेम्परेचर का एसआई मात्रक केल्विन होता है और प्रतीक के होता है। पदार्थ की मात्रा अमाउंट का एसआई मात्रक मोल होता है पदार्थ की मात्रा अमाउंट का मोल और प्रतीक एम ओ एल होता है। ज्योति तीव्रता ल्यूमिनेंस इंटेंसिटी का एसआई मात्रक कैंडेला और प्रतीक सी डी होता है। एक के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर दाब किसके समतुल्य होता है? तो एक के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर दाब बराबर एक बार होता है। एक पिकोग्राम कितने ग्राम के बराबर होता है? तो एक पिकोग्राम बराबर ten to the power minus twelve gram होता है। पास्कल किस राशि का मात्रक है? पास्कल दाब की मात्रक है। चलिए आगे देखते हैं। बल यानी फोर्स का मात्रक क्या होता है? बल यानी फोर्स का मात्रक न्यूटन होता है। आवेग या इम्पल्स का मात्रक क्या है? आवेग या इम्पल्स का मात्रक न्यूटन सेकेंड होता है। पारसेक दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई है। एक पारसेक एक पारसेक three point two six two प्रकाश वर्ष या लाइट ईयर के बराबर होता है। चलिए, एंगस्ट्रॉम द्वारा क्या मापा जाता है? तो एंगस्ट्रॉम के द्वारा तरंग दैर्ध्य या वेवलेंथ को मापा जाता है। एक अश्वशक्ति या हॉर्स पावर में कितने वाट होते हैं? यानी एक एच पी बराबर सात सौ छियालीस वाट होता है। एक माइक्रोन किसके बराबर होता है? तो एक micron ten to the power minus six metre के बराबर होता है। Ten to the power minus four centimetre होता है। Ten to the power minus three millimetre होता है एक माइक्रोन बराबर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। चालक की विद्युत प्रतिरोधकता इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस की मात्रक को ओम मीटर होता है। चालक की विद्युत प्रतिरोधकता इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस की मात्रक को मात्रक ओम मीटर होता है। रेडियन एवं स्टेरेडियन किस प्रकार के मात्रक? तो रेडियन एवं स्टेरेडियन एक पूरक मात्रक या सप्लीमेंट्री यूनिट है। नेक्स्ट देखते हैं क्यू क्यूसेक में क्या मापा जाता है? क्यूसेक में जल के बहाव को मापते हैं। दूर की वस्तु को देखने के लिए बायन्यूक्लियर दूरबीन का प्रयोग किया जाता है। दुग्ध उत्पाद में वसा की मात्रा मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो वसा की मात्रा मापने के लिए हम ब्यूटेरोमीटर का उपयोग करते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। प्रकाश की तीव्रता मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? प्रकाश की तीव्रता मापने के लिए लक्स मीटर का उपयोग करते हैं। समतल कोण और घन कोण किस प्रकार की राशियां हैं? समतल कोण और घन कोण पूरक राशि है।
हृदय की ध्वनि सुनने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो हृदय की ध्वनि सुनने के लिए हम स्टेथोस्कोप का प्रयोग करते हैं। चलिए हम कुछ कुछ अदिश राशि और सदिश राशि और उसके भी कुछ और कुछ विभिन्न मात्रक देखते हैं। अदिश राशि, अदिश राशि किसे कहते हैं? जिसमें सिर्फ मैग्नीट्यूड होते हैं। और सदिश राशि किसे कहते हैं? जिसमें मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी होते हैं, उसे सदिश राशि कहते हैं। जैसे दूरी, चाल, द्रव्यमान, आयतन, समय, कार्य, घनत्व, ये सब अदिश राशि है। विद्युत धारा और बल, विस्थापन, वेग, संवेग, त्वरण, कोणीय वेग, चुंबकीय तीव्रता और विद्युत तीव्रता, ये सब सदिश राशि हैं। चलिए कुछ विभिन्न मात्रक देख लेते हैं। एक एंगस्ट्रॉन्ग बराबर ten to the power minus ten metre होता है। एक खगोलीय इकाई बराबर one point four nine six into ten to the power eleven metre होता है। एक डॉबसन बराबर टेन माइक्रोमीटर होता है। एक बैरेल बराबर वन फाइव नाइन लीटर होता है। और एक नैनोमीटर बराबर ten to the power minus nine metre होता है। एक टेरोमीटर बराबर ten to the power twelve metre होता है। एक फेदम बराबर सिक्स फीट होता है। पृथ्वी के पृथ्वी के गुरुत्व एवं चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के कारण ही चंद्रमा एक निश्चित कक्ष में पृथ्वी की परिक्रमा करता है। यानी पृथ्वी के गुरुत्व एवं चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के कारण ही चंद्रमा एक निश्चित कक्ष में पृथ्वी की परिक्रमा करता है। प्रमुख भौतिक राशि एवं उसके एसआई मात्रक देखते हैं, यहाँ उसके फार्मूला सहित यहाँ दिया हुआ है। जैसे क्षेत्रफल, क्षेत्रफल का फार्मूला लंबाई इंटू चौड़ाई होता है, एल इंटू बी, और इसका एसआई मात्रक मीटर स्क्वायर होता है। और आयतन का लंबाई इंटू चौड़ाई इंटू ऊंचाई होता है और इसकी मात्रक मीटर क्यूब होता है। त्वरण अथवा मंदन का वेग में परिवर्तन अपन समय होता है और इसके एसआई मात्रक मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है। बल का बल का सूत्र द्रव्यमान इंटू त्वरण और इसका मात्रक केजी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर या न्यूटन होता है।
गतिज ऊर्जा का one by two into द्रव्यमान इंटू वेग स्क्वायर या one by two M V square होता है और इसके एसआई मात्रक K G metre square per second square या जूल होता है। स्थितिज ऊर्जा का द्रव्यमान इंटू गुरुत्वीय त्वरण इंटू ऊंचाई और इसका एसआई मात्रक K G metre square per second square या जूल होता है। कोणीय विस्थापन या चाप का कोण कोणीय विस्थापन का फॉर्मूला चाप अपॉन त्रिज्या और इसका एसआई मात्रक रेडियन होता है। कार्य का एसआई कार्य का सूत्र बल इंटू विस्थापन और एसआई मात्रक जूल या न्यूटन मीटर होता है। शक्ति का फॉर्मूला कार्य अपॉन समय होता है और एसआई मात्रक जूल पर सेकेंड या वाट होता है। बल आघूर्ण, बल इंटू घूर्णन अक्ष से लंबवत दूरी और एसआई मात्रक न्यूटन मीटर होता है। आगे तो गुरुत्वाकर्षण नियतांक ग्रेविटेशनल कांस्टेंट का एसआई मात्रक newton metre square per KG square होता है। गुरुत्वीय विभव का, का फार्मूला कार्य अपॉन द्रव्यमान और एसआई मात्रक जूल पर केजी होता है। घूर्णन त्रिज्या का एसआई मात्रक मीटर होता है। यंग गुणांक का एसआई मात्रक न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होता है। पृष्ठीय तनाव का एसआई मात्रक न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होता है। वेग प्रवणता का फार्मूला वेग अपॉन दूरी और एसआई मात्रक पर सेकेंड होता है, क्योंकि वेग वेग का एसआई मात्रक मीटर पर सेकेंड और दूरी का एसआई मात्रक मीटर होता है, तो मीटर मीटर कर जाने के बाद पर सेकेंड बचता है। संयनता गुणांक बल अपॉन क्षेत्रफल इंटू वेग बनता यानी newton newton second per metre square होता है। प्लैंक कांस्टेंट का एसआई मात्रक जूल सेकेंड होता है, जूल सेकेंड होता है। बोल्ट्जमैन नियतांक का एसआई मात्रक जूल पर केल्विन होता है। धारिता या आवेश का एसआई मात्रक फेराडे होता है। चालकता यानी विद्युत का एसआई मात्रक ओम पर मीटर होता है। धारा घन धारा घनत्व का फार्मूला विद्युत धारा अपॉन क्षेत्रफल और एसआई मात्रक एम्पियर पर मीटर स्क्वायर होता है। चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक वेबर या वोल्ट होता है। प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक ओम मीटर होता है।
गुप्त ऊष्मा का फार्मूला ऊष्मीय ऊर्जा अपॉन धर्मीय द्रव्यमान और इसका एसआई मात्रक जूल पर केजी होता है। कोणीय संवेग जड़त्व आघूर्ण इंटू कोणीय वेग और एसआई मात्रक केजी मीटर स्क्वायर पर सेकेंड होता है। जड़त्व आघूर्ण का एसआई मात्रक केजी पर मीटर स्क्वायर होता है। और किस यंत्र के द्वारा मस्तिष्क विभव मापा जाता है? तो इलेक्ट्रो इंसेफेलोग्राफ के द्वारा मस्तिष्क विभव को मापा जाता है। संवेग या मोमेंटम किसकी माप? गति की मात्रा की। मैनोमीटर का क्या उपयोग है? मैनोमीटर का उपयोग गैसों के दाब मापने में किया जाता है। कोणीय विस्थापन एंगुलर डिस्प्लेसमेंट का मात्रक क्या है? कोणीय विस्थापन का मात्रक रेडियन होता है। पृथ्वी और सूर्य के बीच की मध्य दूरी किस मात्रक द्वारा व्यक्त की जाती है? खगोलीय इकाई के द्वारा पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी मापी जाती है। सोने की शुद्धता, सोने की शुद्धता को मापने के लिए केरेटोमीटर का केरो सोने की शुद्धता को मापने के लिए केरेटोमीटर नामक यंत्र का प्रयोग किया जाता है। चलिए नेक्स्ट में देखते हैं महत्वपूर्ण मापन और उपकरण, इम्पोर्टेंट मेजरिंग डिवाइस। अल्टीमीटर, अल्टीमीटर से हम उड़ते हुए विमान की ऊंचाई मापते हैं। उड़ते हुए विमान की ऊंचाई किससे मापते हैं? अल्टीमीटर से। ए मीटर से विद्युत धारा की तीव्रता मापते हैं। ऑडियोमीटर से ध्वनि की तीव्रता मापते हैं। एरोमीटर से वायु एवं गैस के भार का तथा घनत्व मापते हैं। एनीमोमीटर से वायु की गति और शक्ति मापने का यंत्र। एक्सीलरोमीटर, एक्सीलरोमीटर से गतिमान वाहन की गति में वृद्धि की दर मापते हैं। और बैरोमीटर से वायुमंडलीय दाब मापा जाता है। बोलीमीटर से हम ऊष्मीय विकिरण मापते हैं। कैलोरीमीटर से हम ऊष्मा की मात्रा मापते हैं।
वर्नियर कैलिपर से बेलनाकार वस्तुओं के व्यास एवं गहराई मापने के लिए हम वर्नियर कैलिपर्स का उपयोग करते हैं। क्रायोमीटर से हम निम्न ताप मापते हैं। डेंसीमीटर, डेंसीमीटर से पदार्थ की घनत्व को मापते हैं। फेदोमीटर, फेदोमीटर से समुद्र या नदी की गहराई को मापने के लिए हम फेदोमीटर का प्रयोग करते हैं। गैल्वेनोमीटर से विद्युत धारा की प्रबलता को मापते हैं। गायरोस्कोप, गायरोस्कोप से घूर्णन गति करती हुई वस्तु की कोणीय संवेग मापते हैं, यानी घूर्णन कर, गति करती हुई वस्तु का कोणीय संवेग हम गायरोस्कोप से मापते हैं। और ग्रेवोमीटर से गुरुत्वीय त्वरण मापते हैं। हाइड्रोमीटर से वस्तु का आपे सापेक्षिक घनत्व मापते हैं। वस्तु के सापेक्षिक घनत्व मापने के लिए हम हाइड्रोमीटर का प्रयोग करते हैं। हाइड्रोफोन का उपयोग हम जल के भीतर उत्पन्न ध्वनि को मापने के लिए हाइड्रोफोन का प्रयोग करते हैं। जल के भीतर उत्पन्न ध्वनि को मापने के लिए हाइड्रोफोन का उपयोग करते हैं। हाइग्रोमीटर, हाइग्रोमीटर का उपयोग वायुमंडलीय आर्द्रता को मापने के लिए करते हैं। वायुमंडलीय आर्द्रता को मापते हैं हम हाइग्रोमीटर से। लैक्टोमीटर से दूध की शुद्धता को मापते हैं। दूध की शुद्धता को मापने के लिए हम लैक्टोमीटर का उपयोग करते हैं। क्रोनोमीटर, क्रोनोमीटर से पानी की जहाज में सही समय ज्ञात करने में प्रयुक्त उपकरण है। पानी के जहाज में सही समय ज्ञात करने में प्रयुक्त उपकरण क्रोनोमीटर। क्रेनो क्रेनोस्कोग्राफ पौधों की वृद्धि को दर्शाने वाला यंत्र, यानी पौधों में कितना वृद्धि होता है उसको दर्शाने के लिए क्रेस्कोग्राफ का उपयोग करते हैं। डायलेक्टोमीटर किसी वस्तु में उत्पन्न आयतन के परिवर्तन को मापने का यंत्र है। डायनेमोमीटर, डायनेमोमीटर से इंजन द्वारा उत्पन्न की गई शक्ति मापने का यंत्र है। नेफोस्कोप वायुमंडल में उपस्थित बादलों की गति एवं गति की दिशा मापने के लिए नेफोस्कोप का प्रयोग करते हैं। रेडियो माइक्रोमीटर, रेडियो माइक्रोमीटर से ऊष्मीय विकिरण को मापने का यंत्र है। टेकोमीटर किसी वस्तु के चक्रण गति को मापते हैं टेकोमीटर से। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
रेन गेज या यूडोमीटर, रेन गेज या यूडोमीटर से वर्षा की मात्रा ज्ञात करने वाला यंत्र। रिफ्रैक्टोमीटर पारदर्शक माध्यम या अपवर्तनांक ज्ञात करने वाला उपकरण। सेक्रोमीटर, सेक्रोमीटर से शर्करा की सांद्रता मापने वाला यंत्र। शर्करा की सांद्रता मापने के लिए हम सेक्रोमीटर का उपयोग करते हैं। स्क्रू गेज, स्क्रू गेज का उपयोग महीन तारों का व्यास मापने वाला यंत्र है, यानी महीन तारों का व्यास मापने के लिए हम स्क्रू गेज का उपयोग करते हैं। सेक्स्ट में सेक्सटेंट का उपयोग, सेक्सटेंट का उपयोग ऊंचाई को मापने के काम आने वाला यंत्र है। ऊंचाई को मापने के लिए हम सेक्सटेंट का उपयोग करते हैं। एस्पेरोमीटर किसी सतह की वक्रता मापने का यंत्र एस्पेरोमीटर। चलिए मीनोमीटर, एस्पिग्मोमेनोमीटर से हम धमनियों में रुधिर के दाब को मापने का काम करते हैं। थियोडोलाइट, थियोडोलाइट से अनुप्रस्थ तथा लंबवत कोणों की माप की जाती है। थर्मोपाइल, थर्मोपाइल से विकिरण तीव्रता मापने का यंत्र है। ये आगे देखते हैं। वेंचुरीमीटर, वेंचुरीमीटर से द्रवों के प्रवाह की गति मापने का यंत्र है। लाउड स्पीकर, लाउड स्पीकर से ध्वनि की तीव्रता को बढ़ाने का यंत्र। मैकमीटर, मैकमीटर ध्वनि के वेग के अनुपात में वायुयान की गति को मापते हैं। मैग्नोमीटर, मैग्नेटोमीटर से चुंबकीय क्षेत्र मापा जाता है। ये पूरी एनसीईआरटी का निचोड़ है, एनसीईआरटी में जितना दिया हुआ है वो पूरा है। माइक्रो माइक्रोमीटर, माइक्रोमीटर अति सूक्ष्म लंबाई या मिलीमीटर का हजारवां भाग मापते हैं। ओडोमीटर से वाहन द्वारा तय की गई दूरी मापते हैं। ओम मीटर से विद्युत प्रतिरोध मापते हैं। ओडोमीटर से विद्युत चुंबकीय तरंग की आवृत्ति मापते हैं। पैरोमीटर से उच्च ताप युक्त पिंड का ताप मापते हैं। फोनोमीटर से ध्वनि की तीव्रता मापते हैं। पॉलीग्राफ, पॉलीग्राफ से अपराधियों के संदिग्ध व्यक्तियों की कथन की जांच करते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। रडार, रडार से दूर स्थित वस्तुओं की अवस्थिति को जानते हैं। रेडियोमीटर, रेडियोमीटर से विकिरण का मापक किया जाता है। सीस्मोग्राफ, सीस्मोग्राफ से भूकंपीय तरंगों की तीव्रता मापी जाती है। स्पीडोमीटर, स्पीडोमीटर से गतिमान वाहन की गति मापी जाती है। पायरहीलियोमीटर से सौर विकिरण का मापन होता है।
विस्कोमीटर से द्रव की श्यानता ज्ञात करने में की जाती है। वेव मीटर विद्युत चुंबकीय तरंगों के तरंगदैर्ध्य मापते हैं। इलेक्ट्रॉन मीटर से विभवांतर मापने का यंत्र है। सीजीएस पद्धति के अंतर्गत लंबाई को सेंटीमीटर, द्रव्यमान को ग्राम, समय को सेकेंड में मापा जाता है। और एमकेएस पद्धति में लंबाई को मीटर, द्रव्यमान को केजी और समय को सेकेंड में मापा जाता है। तो आज के लिए इतना ही, और नेक्स्ट वीडियो में आपको फिजिक्स का ही पूरा सीरीज खत्म किया जाएगा, उसके बाद केमिस्ट्री, बायोलॉजी।